आफ्ताब की हत्याकर शब को फिंके जाने का मामला आरोपी की मंगेतर से करीबी को लेकर आफ्ताब की हुई थी हत्या हत्या कर आरोपी ने अपने साथी संग मिलकर वेहनार से पहुचाया था घैला पुल घैला नदी की जाडियों में शवच पाकर बड़ी आसानी से हुए थे फरार हत्या आरोपी ने मृतक के कपड़े और हत्या में इस्तिमाल आला कतल को गड़े में था छुपाया पुलिस ने CDRI के पास रेलवेट रहके बगल एक गड़े से मृतक के कपड़े किया बड़ा मद फाजल और अफात ने मिलकर अपने ही घर में आफ्ताग को उतारा था मौत की घाट पुलिस ने हत्या का खुलासा कर आरोपियों के पास से आला प्रति भी किया बड़ामद जान की पुरम थाना क्षेत रुस्थित मड़ियाव गाव में हुई थी आफ्ताग की हत्या कि कल दिनांक 11 अक्टूबर 24 को थाना छेत्र मड़ियाव में गहलापूल के पास नदी में एक अग्यात्सव भ्रामद हुआ था जिसके बारे में जानकारी करने पर जनों ने उसकी सिनाक्त आफ्ताव नाम से की जिसके संबन में और जानकारी की तो पता तहला कि दिनांक 8 कि अक्टूबर 24 से यह आफ्ताव अपने घर से गायब था जिसके संबन में थाना जानकी पूरेंपर नौ तारीफ में गुंशुद्गी भी दर्श की गई थी शिनाक्त होने के बाद आफ्ताव के परजिन के द्वारा तहरीर दीगी जिसके आधार को उती धरहों में अग् अच्छर जानकी पूर्म उन्होंने ये लिखा हुआ था है तरीर में पी घर से गुलाकर फाजिल पुत्र नौसाथ और आफ़ाग में इसकी अध्या कर दिया इस पर आवसक जो विजिक कारवाई है कारवाई पचली तरखी में दोनों जो नामजद हैं इनको लेया गया हिर पर चोट पूचाकर इनकी हत्या कर दी गई और शव को ठकाने लगाने के लिए उसकी छुपाने के लिए ले जा करके अपने मित्र के साथ वेगनार गाडी से है बहला नदी पूकर नीचे फिय दिया लिया है हत्या में जो प्रिपत हमारा अला कतल जो राड है और उसके तोनों का नाम है फाजिल पुत्र नुषाज मडायाई अफाक पुत्र Lait नुषी मडेयाऌ थाना छेत salah द्यांकि पूरं इन दोनों लोगों को स्क्षिकार कर आज डिमान ले सक्षे सocate Hell जो यह आख्या का में बजय यह ढही है कि फाजिल जो है फाजिल कि सब्सक्रीयक हुघ तो छांड एजिपमाटल क्या दिखिया जानन होरी उसे अविस्ट रही हुआ बने मक्रों टभाशिक है कर दो अ कर दो दो यह रहा है जो जो आपकार नहा है